दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? आप बताएंगे दोस्तों तो आपका आंसर होगा दोस्तों हेनरी बैक्यूरल, यानी कि डी ऑप्शन, ठीक है ना। बात समझ में आ रही दोस्तों। अगर हम बात करते हैं जोसेफ प्रीस्टले की, ऑक्सीजन के खोजकर्ता। अगर हम बात करते हैं आर्यभट्ट महोदय की, तो शून्य और पाई के खोजकर्ता। अगर हम बात करते हैं हेनरी बैक्यूरल की, तो आपको बता दिया मैंने, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप दोस्तों, E is equal to M C square का प्रतिपादन किसने किया था? E is equal to M C square का प्रतिपादन, तो आपका आंसर होगा अल्बर्ट आइंस्टीन। अल्बर्ट आइंस्टीन, ये बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की बात करते हैं तो पेनिसिलिन के खोजकर्ता थे, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सापेक्षता का सिद्धांत किया था, दिया था, तो आप क्या बताएंगे दोस्तों? सापेक्षता का सिद्धांत दिया था, किसने दिया था? तो आपका आंसर होगा आइंस्टीन ने, ए ऑप्शन, ठीक है ना। सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? तो आप कहेंगे आइंस्टीन ने। बात समझ में आ रही है। डार्विन ने, डाल्टन ने और कैवेंडिश ने किस चीज की खोज की थी? इसका आंसर आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान इसरो संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान यानी कि इसरो कहाँ स्थित है? तो आपका आंसर होगा बंगलुरु में। कहाँ पे दोस्तों? बंगलुरु में, ठीक है ना। आप क्या आंसर लगाएंगे दोस्तों? बंगलुरु में, ठीक है। इसरो का मुख्यालय कहाँ पे है? बेंगलोर में है। कब स्थापना हुई थी? 15 अगस्त के दिन, ठीक है। ये सब बातें आप जानते हैं दोस्तों। अगला देखेंगे आप, चंद्रशेखर वेंकट रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से। सीवी रमन महोदय को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो आप क्या आंसर लगाएंगे? 1930, यानी कि बी ऑप्शन। दोस्तों ध्यान रखेंगे आप हमेशा इस क्वेश्चन का आंसर, इसका आंसर क्या होगा? 1930 होगा, ठीक है ना दोस्तों। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? क्या आंसर लगाएंगे दोस्तों? रदरफोर्ड महोदय। किसने की थी दोस्तों? रदरफोर्ड महोदय ने, ठीक है दोस्तों। आप इस बात को ध्यान में रखेंगे दोस्तों कि परमाणु के नाभिक में क्या कौन सी चीज़ें होती हैं, तो आप कहेंगे न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, ठीक है, ये होता है ना। और इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा में होते हैं। रदरफोर्ड ने खोज की थी, किसकी खोज की थी? तो आप कहेंगे परमाणु के नाभिक की खोज की थी। आइंस्टीन के बारे में आपने अभी पढ़ा है, डाल्टन और चैडविक के बारे में भी आप जानते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य के द्रव्यमान के 1.4 गुने द्रव्यमान को कहा जाता है, बताइए दोस्तों।
तो आप कहेंगे चंद्रशेखर सीमा। क्या कहते हैं? चंद्रशेखर सीमा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखेंगे आप, कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? कैस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? आंसर क्या लगाएंगे दोस्तों आप? जगदीश चंद्र बोस ने। किसने की थी दोस्तों? जगदीश चंद्र बोस ने कैस्कोग्राफ यंत्र की खोज, तो आप कहेंगे जगदीश चंद्र बोस ने। आर्यभट्ट शून्य मैंने बताया था आपको अभी, ठीक है। डॉक्टर हरगोविंद खुराना, बताइए दोस्तों आंसर आप बताएंगे मुझे इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the history of Hindu science किसकी कृति है? बताइए दोस्तों, the history of Hindu science, ध्यान से दोस्तों याद कर लीजिए। तो आप कहेंगे मेघनाद साहा। कौन है भैया? मेघनाद साहा, ठीक है ना, इसको आप याद किए रहेंगे, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? चेचक के टीके की खोज, तो आपका आंसर होगा एडवर्ड जेनर ने। किसने की थी दोस्तों? एडवर्ड जेनर ने। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो आप कहेंगे एडवर्ड जेनर ने। समझे बात को, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने बताया पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूरज की परिक्रमा करती है? यह बात किसने बताई थी? इसका आंसर आपको मुझे देना है। तो आप कहेंगे आर्यभट्ट ने। किसने बताई थी दोस्तों? आर्यभट्ट ने बताई थी यह बात, ठीक है। इतनी बातें क्लियर हो रही हैं आपके। और रॉबर्ट हुक ने क्या दिया था? तो आप क्या बताएंगे? सेल की खोज की थी, कोशिका की, 1665 में। चार्ल्स डार्विन ने क्या दिया था? आप बताइए दोस्तों जल्दी से। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? बताइए दोस्तों। जेम्स चैडविक ने। जेम्स चैडविक ने। ईटा पर नाचे एक फॉर्मूला आप जानते हैं, इस तरह से होता है। अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन की बात करें तो बताइए दोस्तों, टॉमसन आप जानते हैं, ठीक है ना। अगला पॉइंट देखेंगे, अगला क्वेश्चन, परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो आप कहेंगे डाल्टन ने। ये देखिए क्वेश्चन सामने आ गया आपके, परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन, तो आपका आंसर होगा डाल्टन। बात समझे? मेंडल ने किया किया था दोस्तों, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी रचना है? द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किनकी रचना है? बताइए दोस्तों, इसका क्या आंसर होगा? डार्विन की। किसकी रचना है दोस्तों? डार्विन की। आप सभी लोग जानते हैं ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किनकी रचना है? डार्विन की, ठीक है। Rutherford, madam Curie, James Chadwick के बारे में आप जान चुके हैं पहले। चलिए हम कुछ क्वेश्चन और करते हैं।
अगला, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, इसका आंसर तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर क्या लगाएंगे आप? 28 फरवरी को। कब? 28 फरवरी को, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाइड्रोजन को तत्व के रूप में किसने खोजा? बताइए। हेनरी कैवेंडिश ने। किसने खोजा? हेनरी कैवेंडिश ने। देखिए इसका आंसर क्या होगा, हेनरी कैवेंडिश ने। आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों, ठीक है ना। अगर हम हेनरी बेकुरल की बात करते हैं तो इन्होंने क्या किया था, ये क्वेश्चन आप मुझे बताएंगे। रक्त परिवहन, दोस्तों सोच के बताइएगा, रक्त परिवहन के खोजकर्ता William Harvey, William Harvey A option होगा दोस्तों। एडवर्ड जेनर चेचक का टीका जानते हैं आप, और लैंड स्टीनर है ये महोदय, आप जानते हैं ब्लड ग्रुप, कार्ल लैंड स्टीनर महोदय, ठीक है ना। अगला देखेंगे आप, एक्सरे की खोज किसने की थी? बताइए दोस्तों। तो आपका आंसर होगा डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने। किसने की थी? डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने, ठीक है। कब की थी? 1665 में। कब की थी? 1665 में। ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब हरगोविंद खुराना ने किस चीज़ की खोज की थी, ये आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगला क्वेश्चन, गति के जड़त्व नियम को किसने प्रति, जड़त्व का नियम दोस्तों आप जानते हैं गैलीलियो महोदय ने। आप जानते हैं कि न्यूटन के गति के पहले नियम को क्या कहा, कहा जाता है? जड़त्व का नियम या फिर गैलीलियो का नियम। बात समझ रहे हैं ना, ठीक है। तो भारत का बर्ड्समैन किसे कहा जाता है? बताइए, भारत का बर्ड्समैन किसे कहा जाता है? डॉक्टर सलीम अली। क्या नाम है? डॉक्टर सलीम अली। बर्ड्समैन के नाम से कौन फेमस है? डॉक्टर सलीम अली। अगला क्वेश्चन, आनुवांशिक कोड की खोज किसने की थी? दोस्तों ध्यान से, आनुवंशिक कोड की खोज हरगोविंद खुराना। मैं आपसे बार-बार कह रहा था इसका आंसर बताइए, इसका आंसर सोचिए। देखिए इसका क्वेश्चन ही आ गया और आप जान लीजिए कि आनुवंशिकी कोड की बात की जाएगी तब आप आंसर देंगे हरगोविंद खुराना महोदय, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? दोस्तों इसका आंसर आप बताएंगे। टेलीस्कोप का निर्माण तो आप जान लीजिए दोस्तों गैलीलियो ने किया था। किन महोदय ने किया था? तो आपका आंसर होगा गैलीलियो ने किया था, यानी कि डी ऑप्शन। ओके, ठीक है दोस्तों, तो ये बात आपको क्लियर हो गई होगी, मैं उम्मीद करता हूँ। हम देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन, लाइसोसोम के खोजकर्ता। बताइए लाइसोसोम बताएंगे दोस्तों आप, बताइए दोस्तों। तो आप जान लीजिए सी डी डुर्वे, डुर्वे होना चाहिए था, यहाँ पे डुबे लिखा है, कोई बात नहीं, सी डी डुर्वे, ठीक है ना, सी डी डुर्वे। विलियम हार्वे के बारे में आपको पता चल चुका है, डाल्टन जी के बारे में पता चल चुका है, मेंडल महोदय के बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना।
चलिए मैं ही बता देता हूँ, मटर के दाने पर इन्होंने प्रयोग किया था, आप जानते हैं ना। ग्रेगरी मेंडल ने क्या किया था? मटर के दानों पर प्रयोग किया था आनुवंशिकी संबंधी ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों हम। प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? बताइए दोस्तों आप, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत, तो आपका आंसर होगा डार्विन ने दिया था। किसने दिया था? डार्विन महोदय ने दिया था। ठीक, अगर हम लैमार्क जी की बात करते हैं तो इसका आंसर आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। लाइकेन के खोजकर्ता बताइए दोस्तों, लाइकेन के खोजकर्ता कौन है दोस्तों? बताइए, जल्दी बताइए दोस्तों, लाइकेन के खोजकर्ता, तो आपका आंसर होगा तुलासने। याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तुलासने महोदय ने लाइकेन की खोज की थी और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया था इसको मैं बता चुका हूं आपको। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो को हम यहीं रोकते हैं। जय हिंद, जय भारत।